हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब मज़े में होंगे। तो आज मैं आप सबके लिए एक नई कविता लाई हूँ, मेहनती मधुमक्खी। तो आइए चले पढ़ते हैं। नन्हे पर वाली मधुमक्खी। बच्चों, इस पंक्ति में एक नया शब्द आ गया, पर। पर का मतलब होता है पंख। मधुमक्खी के होते हैं ना छोटे छोटे। दूर दूर तक जाती है, चुन चुन कर वह सुंदर सुंदर फूलों का रस लाती है। मधुमक्खी फूलों का रस चुनती है बच्चों। दिन भर कठिन परिश्रम करती, रस से शहद बनाती है। कण कण बूंद बूंद मधु देकर छत्ता बड़ा सजाती है। तो बच्चों, हमें मधुमक्खी से क्या मिलता है? शहद। मधु का छत्ता सुघड़ नमूना है सहयोग प्रेम और श्रम का। बच्चों, इस पंक्ति में कुछ नए शब्द हैं, आइए देखते हैं। सहयोग। बच्चों, सहयोग, सहयोग का अर्थ होता है सहायता, मदद। दूसरा शब्द है प्रेम। प्रेम का अर्थ होता है प्यार, जो हम प्रकृति से करते हैं, जो माता-पिता आपके आप सबसे प्यार करते हैं ना, उसे प्रेम कहते हैं। और तीसरा शब्द है श्रम। श्रम का मतलब है मेहनत करना, हार्ड वर्क करना। इन्हीं गुणों से सुख मिलता है, सूत्र यही जीवन क्रम का। श्रम पर जीने वाली मक्खी श्रम पर ही जी लेती है। बच्चों, इस पंक्ति का तात्पर्य है कि मधुमक्खी अपने जीवन में बहुत मेहनत करती है और सारी ज़िंदगी वो मेहनत पर ही अपना जीवन यापन करती है। तुम्हें धुएं के बदले भी वह मीठा शहद ही देती है। अब हम उसे क्या देते हैं? धुआं, पॉल्यूशन, ठीक है, पर हमें क्या मिलता है मधुमक्खी से? मीठा मीठा शहद। तुम भी सीखो मधुमक्खी से अपने श्रम पर ही जीना। श्रम के सुंदर फल का तुम मीठा मीठा रस पीना। तो प्यारे बच्चों, तुम भी मधुमक्खी से सीखो कि मेहनत का फल ही मीठा होता है। अपनी पढ़ाई अपनी मेहनत से करना और उसका मीठा मीठा फल पाना अच्छे नंबर पाके। तो प्यारे बच्चों, आशा करती हूँ आपको ये कविता बहुत मज़ेदार लगी होगी और आप खुद भी पढ़ें, एंजॉय करें।